गाइस, आज की वीडियो में हम बात करेंगे BEST YOHIMBINE SUPPLEMENT ब्रांड्स के बारे में, जो कि प्योरली मेरे ओपिनियन पे बेस्ड रहेगा। देखिए, fat loss supplements के बारे में मैं आप लोगों को काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ अपने वीडियोस के थ्रू। काफ़ी ऐसे सप्लीमेंट्स जो बहुत ही पॉपुलर हैं उन्हें बस कर रखा हूँ, जैसे कि सी एल ए हो गया, कार्निटाइन हो गया, यूजलेस सप्लीमेंट है ये। Fat loss supplement अगर आपको कोई चाहिए तो वो है YOHIMBINE और कैफीन। तो ये वीडियोस जब मैंने YOHIMBINE और कैफीन के बारे में बताया तो बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आता है कि सर YOHIMBINE हम कौन से ब्रांड का लें, प्लीज़ आप हमें उसके बारे में जो है बताएं। सबसे पहले ब्रीफली हम YOHIMBINE के बारे में कवर करते हैं कि YOHIMBINE fat loss के लिए काम कैसे करता है। ये टिपिकली उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने मेरे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं। तो YOHIMBINE आप बेसिकली ये जानें कि जो हमारे बॉडी में ज़िद्दी फैट होता है, जो हमारे एब्डोमिनल में स्टोर होता है, हमारे हिप्स में स्टोर होता है, हमारे थाइज में स्टोर होता है, वुमेन लोग ब्रेस्ट फैट से काफ़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि वहाँ भी ये ज़िद्दी फैट स्टोर होता है। तो ऐसे ज़िद्दी फैट बेसिकली उन एरियाज में होते हैं जहाँ पे अल्फा रिसेप्टर की मात्रा ज़्यादा होती है। अल्फा रिसेप्टर बेसिकली आप समझे कि हमारे बॉडी में एक ऐसे बुरे गाइस हैं, एक ऐसे बुरे लोग हैं जो हमारे बॉडी में फैट को फैट सेल के अंदर कैद करके रखते हैं, उन्हें फैट सेल से बाहर निकलने ही नहीं देते। तो जैसे ही आप YOHIMBINE लेते हैं, YOHIMBINE क्या करता है, ये उन अल्फा रिसेप्टर्स के एक्शन को इनहिबिट कर देता है, उनके एक्शन को रोक देता है। अगर YOHIMBINE उनके एक्शन को रोक देगा तो वो लोग फैट को कैद करके रख नहीं पाएंगे, जिसकी मदद से फैट जो है हमारा एनर्जी के रूप में बर्न होके धीरे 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 करके खत्म होता जाएगा। तो ऐसे जो है YOHIMBINE सप्लीमेंट काम करता है। YOHIMBINE जो है एक हंड्रेड परसेंट हर्बल सप्लीमेंट है, क्योंकि ये अफ्रीकन के एवरग्रीन ट्री के बाग से बनता है, ठीक है, उसके बाग से बनता है, इसलिए ये एक हर्बल सप्लीमेंट है। अब बात करूं कि आ, मैं कौन-कौन से ब्रांड्स आप लोगों को एडवाइस करना चाहूँगा। देखिए, मैं आप लोगों को दो ब्रांड एडवाइस करना चाहूँगा, एक है प्राइमा फोर्स और एक है न्यूट्रीकोस्ट। दोनों की इमेज आप लोग मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। देखिए, कोई भी इंडियन ब्रांड मैंने कंसिडर क्यों नहीं किया है, ऐसा नहीं मैं इंडियन ब्रांड के खिलाफ हूँ। इंडियन ब्रांड में भी YOHIMBINE आते हैं, काफ़ी अफोर्डेबल रेट्स में वो अवेलेबल हैं और मैं खुद इंडियन ब्रांड के सप्लीमेंट लेता हूं और आप लोगों को एनकरेज भी करता हूं कि इंडियन ब्रांड के सप्लीमेंट लें, पर अच्छे ब्रांड्स के लें। आपके भैया जी जो ब्रांड्स बेचते हैं ना, उस ब्रांड से आप दूर रहें। मतलब बहुत सारे ऐसे ब्रांड्स हैं जो चीनी या माल्टोडेक्सट्रिन मिला के अपने वे प्रोटीन में बेचते हैं। तो अच्छे ब्रांड्स अगर आप लेंगे तो इंडियन ब्रांड्स में भी आप लोगों को डाइट और एक्सरसाइज के कॉम्बिनेशन में रिजल्ट मिलेगा। एनीवेज, तो ये दोनों ब्रांड ही मैं आप लोगों को, जो कि इंटरनेशनल ब्रांड है, उन्हीं दोनों ब्रांड को क्यों रिकमेंड करता हूँ, देखिए इससे कुछ रीज़न है। देखिए, पास्ट में ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे ब्रांड्स जो लोग YOHIMBINE बेचते थे वो लोग उनके लेबल में गलत इंफॉर्मेशन मेंशन करते थे, मतलब जितना योहिम्बाइन वो डालते हैं उतना वो डिस्क्लोज नहीं करते हैं। इसी वजह से ना बहुत सारे कंट्रीज में योहिम्बाइन कंप्लीटली बैन कर दिया गया एज अ सप्लीमेंट के रूप में, क्योंकि योहिम्बाइन की लेबल इनएक्यूरेसी में ऐसा पाया गया कि बहुत सारे ब्रांड 147% तक योहिम्बाइन ऐड करते हैं और क्लेम सिर्फ 100% ही करते हैं। देखिए ये एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा रिस्क है, क्योंकि योहिम्बाइन की अगर आप डोज ज़्यादा लेते हैं, रिकमेंडेड डोज से ज़्यादा लेते हैं, तो आप में elevated heart rate, blood pressure, anxiety, gas, इन सब की प्रॉब्लम हो सकती है, जो कि खतरनाक प्रॉब्लम्स है। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल ने इसी चीज़ के ऊपर एक रिसर्च भी कंडक्ट की, जिसमें उन्होंने 49 योहिम्बाइन के डिफरेंट ब्रांड्स को लिया और उस रिसर्च के अंत में उन्होंने ये पाया कि इन 49 डिफरेंट ब्रांड्स में से 72% ब्रांड जो है अपने योहिम्बाइन सप्लीमेंट के लेबल पे गलत इंफॉर्मेशन देते हैं। मतलब वो लोग जितना ज़्यादा योहिम्बाइन डालते हैं उतना वो लोग डिस्क्लोज नहीं करते, उससे कम डिस्क्लोज करते हैं। और इस रिसर्च में बड़े-बड़े ब्रांड्स भी शामिल थे। इसलिए गाइस मैं टिपिकली ऐसे ब्रांड पे ज़्यादा सजेस्ट करता हूँ, ज़्यादा फेवर करता हूँ योहिम्बाइन के लिए, जो बहुत ही पुराने ब्रांड्स हैं, बहुत टाइम से आ रहे हैं। अभी जो प्राइमा फोर्स योहिम्बाइन है वो आपको हेल्थ कार्ड पे इजीली अवेलेबल हो जाएगा। और न्यूट्रीकोस्ट वालों को मैंने मेल किया था आप लोगों के लिए, तो उन्होंने बोला कि अमेजॉन उनका जो है ऑथोराइज सेलर है न्यूट्रीकोस्ट को लेके। तो जो प्राइमा फोर्स है उसकी एक कैप्सूल में आपको 2.5 point M G YOHIMBINEHCL के रूप में मिलता है। आपको पूरे दिन में 15 से 20 एम जी योहिम्बाइन ही कंज्यूम करना है। मतलब अगर आप प्राइमा फोर्स लेते हैं, प्राइमा फोर्स वाला योहिम्बाइन सप्लीमेंट लेते हैं, तो आपको पूरे दिन में 6 से 8 कैप्सूल्स जो है लेनी पड़ जाएगी। तो प्राइमा फोर्स का एक ये डिसएडवांटेज है कि इनकी पर सर्विंग की स्ट्रेंथ कम है, जबकि जो न्यूट्रीकोस्ट है, जिनके बहुत सारे और भी सप्लीमेंट आते हैं, न्यूट्रीकोस्ट की योहिम्बाइन की जो स्ट्रेंथ है एक कैप्सूल की वो थोड़ी ज़्यादा है। एक कैप्सूल में 5 M G H C L yohimbine पाया जाता है। तो अगर न्यूट्रीकोस्ट का आप योहिम्बाइन सप्लीमेंट लेंगे तो वो आपको पूरे दिन में सिर्फ 3 से 4 ही कैप्सूल्स लेनी पड़ेगी। आ, तो इसलिए मैं न्यूट्रीकोस्ट आप लोगों को ज़्यादा सजेस्ट करूंगा, उसके ज़्यादा फेवर में हूँ। और न्यूट्रीकोस्ट का भाई एक डिसएडवांटेज ये है कि ये एक जेलेटिन बेस्ड कैप्सूल है, इसलिए नॉनवेज हो गई कैप्सूल। इसकी जो कोटिंग है, आउटर कोटिंग, आउटर शेल हो गया, वो नॉनवेज हो गया। तो वेजिटेरियन वालों के लिए कोई ऑप्शन नहीं है, वो लोग प्राइमा फोर्स ही ले सकते हैं। और अगर आपको जेलेटिन कैप्सूल से कोई दिक्कत नहीं है तो आप न्यूट्रीकोस्ट ले सकते हैं। अब सबसे लास्ट में आप एक चीज़ और समझें कि ये जो fat loss supplements होते हैं ना, ये बेसिकली एक्सेलरेटर होते हैं। मतलब जो आपका fat loss होता है वो आपके डाइट पे डिपेंड करता है। ये सब जो सप्लीमेंट हो गए ना, योहिम्बाइन हो गया या केफिन हो गया, ये उस fat loss के प्रोसेस को स्पीड अप करते हैं थोड़ा सा। अगर आप fat loss supplement नहीं भी लेते हैं तो डाइट से ही आप अपना fat loss कर सकते हैं। तो हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें कि कुछ भी खा रहे हैं उसमें योहिम्बाइन में पैसा खर्च करके उसे लेने से आप fat loss नहीं अचीव कर पाएंगे। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रहे। और जैसे कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में बता चुका हूं कि ये सप्लीमेंट्स आपको ऑनलाइन ही मिलेंगे, मतलब प्राइमा फोर्स और न्यूट्रीकोस्ट आपको ऑनलाइन ही मिलेगा।
ऑफलाइन ये इसलिए नहीं मिलता क्योंकि आप लोगों ने सी एल ए, कार्निटाइन, इन सब यूजलेस सप्लीमेंट को इतना ज़्यादा बढ़ा दिया है, इतना ज़्यादा ऊंचे स्थान में पहुंचा दिया है कि लोग जो है इनको बेच के अपना पैसा कमाते हैं। और जो इफेक्टिव सप्लीमेंट है जैसे कि YOHIMBINE हो गया, कैफीन हो गया, उसमें वैसी प्रॉफिट मार्जिन कम है, तो ये सब जो है ऑफलाइन स्टोर्स में लोग लगते भी नहीं। इसलिए प्राइमा फोर्स जो है आप हेल्थ कार्ड से ले सकते हैं और न्यूट्रीकोस्ट अमेजोन से आप ले सकते हैं अगर आपको लेना है। बाकी अपने डाइट पे फोकस करिए, आपको वो बहुत अच्छा रिजल्ट देगा ही। और गाइज उम्मीद करता हूँ ऐसी साइंटिफिक वीडियो देखने के लिए आप लोग वापस से ALLABOUTNUTRITION पे आएंगे। नोटिफिकेशन बेल आइकन अगर आपने हिट नहीं किया है तो प्लीज़ अभी जाके उसे हिट कर दें। सब्सक्राइब तो आप लोगों ने I am sure कर ही दिया होगा। मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में guys, till then be healthy, take care and जय हिंद।